तो स्वागत है आप सबका हमारे Nursing Career Club के ऑनलाइन सेक्शन में। आज हम पढ़ेंगे Home Health Aide के 6.1 चैप्टर के बारे में है, जो मरीज के अधिकार एवं वातावरण। मरीज के हॉस्पिटल में कुछ अधिकार होते हैं, कानूनी तरीके से भी और आर्थिक तरीके से भी। कार्यसूची कार्यसूची में पहला है मरीज के अधिकार, जो प्रश्न संख्या पाँच से छः पे पढ़ेंगे। दूसरा है कानूनी अधिकारों के नैतिक पहलू, जो प्रश्न संख्या आठ से ग्यारह पे पढ़ेंगे। तीसरा है मरीज की सुरक्षा और आराम, वो प्रश्न संख्या हम लोग तेरह से चौदह पर पढ़ेंगे। चौथा है अभ्यास प्रश्न करेंगे हम सात, बारह और पंद्रह प्रश्न संख्या पर। मरीज के अधिकार, अब जब मरीज हॉस्पिटल में आता है उसको कुछ अधिकार होते हैं, अपने बारे में जानना, हॉस्पिटल के बारे में जानना और एक हो, जो अपने को ट्रीटमेंट कर रहा है या अपने को इलाज दे रहा हो उसके बारे में जानना। तो HHA के रूप में आपको मरीजों और उनकी देखभाल करने वालों को मरीजों के अधिकारों के बारे में कुछ जानकारी प्रदान करनी होती है। आपको अपने रोगियों को बताना चाहिए कि आप चाहते हैं कि उनका अनुभव बढ़े। मरीज जब अस्पताल में आता है तो उसको एक Home Health Aide के द्वारा समझाया जाता है या उसके जो क्वेश्चन होते हैं वो उनका संतोषपूर्ण जवाब देता है। उसमें कुछ अनुभव होते हैं तो उनके कुछ उदाहरण हमने को देने पड़ते हैं। जैसे पहला है शोषण, उत्पीड़न, उपेक्षा, दुराचार के सभी रूपों से मुक्त एक सुरक्षित और भय रहित वातावरण में सम्मानपूर्वक इलाज प्राप्त करें। मरीज को बताना चाहिए कि आपका कोई शोषण नहीं होगा, कोई उत्पीड़न नहीं होगा, कोई आपका दुराचार नहीं होगा। इन सभी रूपों से मुक्त रहना चाहिए और सम्मानपूर्वक इलाज प्राप्त करना है आपको। दूसरा है गोपनीयता, व्यक्तित्व, व्यक्तिगत मूल्यों, विश्वास के संबंध में सम्मानपूर्वक इलाज प्राप्त करें। एक Home Health Aide सहायक को बताना चाहिए कि आपकी अस्पताल में गोपनीयता रखी जाएगी, आपका व्यक्तित्व रखा जाएगा और विश्वास के साथ आपका इलाज किया जाएगा। तीसरा है स्वास्थ्य देखभाल की जरूरतों के अनुसार उचित समय पर योग्य देखभाल प्राप्त करें। होम केयर सर्विस द्वारा बताया जाता है मरीज को कि आपकी सुरक्षा के सुरक्षा के साथ आपका स्वास्थ्य का देखरेख किया जाएगा। चौथा है गुणवत्ता पेशेवर अभ्यास के साथ समय पर कर्मचारियों सेवाओं के लिए रेफरल प्राप्त करें करना। मरीज की उसकी गुणवत्ता का बता, क्वांटिटी बतानी चाहिए और उसके बारे में हर चीज उसका अनुभव के रूप में करना चाहिए, जो एक कर्मचारी का सेवाओं के लिए रेफरल मिलता है। पांचवा, दुरुपयोग या उपेक्षा के मामले में सुरक्षात्मक वकालत सेवाएं प्राप्त करना। मरीज के साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं हो, इसके लिए उसकी एक कानूनी रूप से उसकी सुरक्षा करनी चाहिए। छठा है शिकायत दर्ज करे करें और बिना भेदभाव के डरे के समय पर ढंग का इलाज प्राप्त करें। आप अगर किसी से ईर्ष्या या किसी प्रकार की आपको दिक्कत हो तो इसकी आप शिकायत कर सकता है। मरीज के ये कुछ अधिकार होते हैं। सातवां है, सेवाओं से पहले सेवाओं की लागत किसी भी लागू भुगतान नीति के बारे में जानना। मरीज जब अस्पताल में आता है तो अपने इलाज के लिए वह वहाँ के कर्मचारी से सवाल जवाब कर सकता है, पूछ सकता है अपनी सेवाओं के लिए और सेवाओं में जो लगने वाली लागत है, जो पैसा है, उसके बारे में वो जान सकता है। अभ्यास प्रश्न फर्स्ट, मरीज का अस्पताल में क्या नहीं होना चाहिए? शोषण, उत्पीड़न, दुराचार, उपयोग सभी। कौन सा नहीं होना चाहिए? जी हाँ, उपयोग सभी। अस्पताल में मरीज के साथ कोई शोषण नहीं होता है, ना कोई उत्पीड़न होता है, ना दुराचार होता है। कारण ये ये सारे मरीजों के अधिकारों में आते हैं जो हर चिकित्सा को फॉलो करने पड़ते हैं मरीज के इलाज के दौरान। अब कुछ कानूनी अधिकार हैं जो अपन जानेंगे उसके बारे में। कानून अधिकारों के नैतिक पहलू है। पहला है, आपको सम्मान सहित सुरक्षित इलाज का अधिकार है। आपका सम्मान किया जाएगा, ये सुरक्षा का इलाज का सही अधिकार है। सम्मान के साथ आपका इलाज किया जाएगा। आपको अपनी बीमारी के बारे में जानने का अधिकार है, साथ ही इलाज और उसके परिणाम को भी जानने का अधिकार है। मरीज जब अस्पताल में आता है तो उसे खुद की बीमारी के बारे का बीमारी के बारे में जानने का अधिकार है, साथ में इलाज का भी अधिकार है और उसके कुछ जो भी परिणाम होगा, हानि या लाभ, उसके बारे में जानना जानने का भी अधिकार है। दूसरा है, आपको इलाज को ठुकराने का अधिकार है। मरीज चाहता है मुझे इलाज नहीं कराना तो वह अस्वीकार भी कर सकता है। अगर आप अस्पताल में इलाज से संतुष्ट नहीं हैं तो आप इलाज से इनकार कर सकते हैं और आपके लिए दूसरी व्यवस्था की जाएगी। मरीज चाहता है कि मैं इस इलाज से संतुष्ट नहीं हूं तो वहां के रहने वाले कर्मचारियों द्वारा उसकी दूसरी व्यवस्था की जाएगी इलाज के लिए। तीसरा है, आप किसी को अपनी बात कहने का अधिकार दे सकते हैं। मरीज चाहे तो वह अपने बात कहने का अधिकार किसी रिश्तेदार या अपने आस पड़ोस के या अपने एक होम हेल्थ सहायक के द्वारा भी कह सकता है। अगर इलाज के दौरान आप बात नहीं कर सकते तो आप किसी व्यक्ति को इसके लिए चुन सकते हैं जो आपके बारे में इलाज के समय में फैसला लेगा। जब मरीज का हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं तो एक कंसर्न पे साइन कराई जाती है। उस कंसर्न में साइन करने का अधिकार उसके रिश्तेदारों का या उसके संबंधित कोई भी पत्नी, बेटा आदि भी कर सकते हैं।
चौथा है गोपनीयता का अधिकार। अस्पताल में आपके पास गोपनीयता का अधिकार है। आप डॉक्टर, अस्पताल, नर्सिंग आदि से इसके लिए कह सकते हैं। मरीज को गोपनीयता का अधिकार है, एक कानूनी अधिकार होता है, वह गोपनीयता भी बनाए रख सकता है। पांचवा है पक्के पास अपने रिकॉर्ड गुप्त रखने का अधिकार। मरीज को अपना रिकॉर्ड या दस्तावेज रखने का अधिकार है। आप चाहे तो इलाज के समय के दस्तावेज आप कॉन्फिडेंशियल रख सकते हैं। मरीज अपना इलाज के जो डॉक्यूमेंट्स है वह खुद भी रख सकता है, इसका कानूनी अधिकार में आता है। छठा है आपको अपना मेडिकल रिकॉर्ड रिव्यू करने का अधिकार। मरीज चाहता है कि मैं अपना मेडिकल को दोबारा रिव्यू कराना चाहता हूँ, मैं चेक कराना चाहता हूँ, उसका अधिकार भी मरीज के पास होता है। एक कानूनी तरीके से वो अपना अधिकार को फॉलो कर सकता है। अगर आप चाहते हो भविष्य में अपने दस्तावेज को रिव्यू कर सकते हो, वैसे तो वह कानून तौर पर भी प्रतिबंध ना हो, उससे कोई कानूनी लागू नहीं है, वह अपने दस्तावेजों को दोबारा दिखा सकता है, उसका कानूनी अधिकार है। सातवां, आपको जब तक दूसरा अस्पताल स्वीकार नहीं करता आपका रेफर नहीं किया जाए जा सकता। मरीज चाहता है कि मैं दूसरे हॉस्पिटल में जाना चाहता हूँ, उसके लिए जब तक ये जिस हॉस्पिटल में वो एडमिट है तो उसके लिए उसे पहले वहाँ से डॉक्टर से स्वीकार कंसर्न ले देनी पड़ेगी और उसके बाद में अगर दूसरा हॉस्पिटल उसको लेने के लिए स्वीकार है तो ही उसको रेफर किया जाएगा। यदि आपको अस्पताल आपको दूसरे अस्पताल में रेफर कर रहा है तो जब तक दूसरा अस्पताल आपको स्वीकार नहीं करता है आप रेफर नहीं माना जाओगे। आठवां है आपको अस्पताल से बाहरी लोगों से जुड़े होने वाले लोगों को जाने का अधिकार। मरीज चाहता है कि बाहर वाले लोगों से मैं पूछताछ करके अपने कानूनी अधिकार तरीके से मैं मरीज हॉस्पिटल के बारे में जानना चाहता हूँ। जिस अस्पताल में आपका इलाज चल रहा है उससे बाहरी लोग जो अस्पताल से जुड़े हैं और आपके इलाज को प्रभावित कर सकते हैं उनके बारे में जानने का आपको अधिकार है। न हुआ है आपके ऊपर होने वाले रिसर्च से आप इनकार कर सकते हैं। मरीज चाहता है मैं कोई रिसर्च नहीं कराना चाहता हूँ, इसके लिए वह खुद स्वयं कानूनी तौर पर मना कर सकता है। अगर आपके ऊपर कोई रिसर्च हो रही हो, आप इसे नहीं चाहते हैं तो आपके पास इससे इनकार करने का अधिकार होता है। दसवां है आपको अस्पताल की हकीकत जानने का अधिकार। मरीज हॉस्पिटल के बारे में जानना चाहता है, उसका अधिकार भी मरीज के पास होता है। अगर अस्पताल की हालत अच्छी नहीं है तो आपको अधिकार है कि उसके बारे में सही जानकारी दी जाए। ग्यारहवा, अस्पताल के नियम और शर्त जानने का आपका अधिकार। मरीज चाहता है अस्पताल में क्या क्या नियम है, इनकी क्या क्या कंडीशन है, उसे जानने का अधिकार भी मरीज़ के पास होता है। अस्पताल में पेमेंट से लेकर हर वन नियम जो आपके इलाज को प्रभावित कर सकता है, उससे जानने का आपको अधिकार है। बारहवा है पोस्टमार्टम करने वाले के बारे में जानने का अधिकार। अगर कोई मरीज़ खत्म हो जाता है तो मरीज़ का जब पोस्टमार्टम किया जाता है, उससे पहले एक कंसर्न ली जाती है और कंसर्न पे साइन कराने पहले मरीज़ के रिश्तेदार जानना चाहते हैं कि हमारे जो मरीज़ का पोस्टमार्टम कर रहे हैं, वो कौन करना, कौन सा डॉक्टर कर रहा है, इसके बारे में वो जानना चाहते हैं। पोस्टमार्टम वो होती है, मरने के बाद शव का जो अंगों को एक पार्टिकल रूप से रखा जाता है और उनका लेब में जाँच की जाती है, उसको पोस्टमार्टम कहा जाता है। तेरहवा है, आपको हर तरह के शोषण दूर रखा जाने का अधिकार। मरीज़ का किसी प्रकार का कोई शोषण नहीं होता है, उसमें इसमें उसका एक कानूनी अधिकार होता है। किसी भी अस्पताल में कोई भी डॉक्टर आपको हैरेसमेंट नहीं कर सकता, ये जानने का उसको अधिकार होता है। चौदहवा, अपने डॉक्टर के बारे में जानने का अधिकार। अपनी बीमारी को आप अपने डॉक्टर के साथ चर्चा करना और आपका इलाज होने से डॉक्टर कर रहा है, इसे जानने का अधिकार है। मरीज़ को अधिकार है कि उसका इलाज कौन सा डॉक्टर कर रहा है, इससे जानने का अधिकार भी मरीज़ के पास होता है। अभ्यास प्रश्न दो, मरीज़ के कुल कितने कानूनी अधिकार होते हैं? बताइए आप लोग, कितने कानून होते हैं, कानूनी अधिकार होते हैं? दस, बारह, तेरह या चौदह? जी हाँ, चौदह अधिकार होते हैं। अब मरीज़ की सुरक्षा और आराम। मरीज़ हॉस्पिटल में आता है तो वहाँ पर कुछ एक Home Health Aide के द्वारा उसकी सहायता की जाती है, उसकी सुरक्षा की जाती है, उसे आराम दिलाता है, उसे व्यायाम कराना, उसे नहलाना धुलाना, ये काम और मरीज़ को घुमाना, ये एक होम हेल्थ सहायक का अधिकार होता है। मरीज़ की सुरक्षा और आराम को सुनिश्चित करने के लिए कुछ बुनियादी सुरक्षा सावधानियों और सामान्य दिशा निर्देश जिनका पालन अस्पताल स्टाफ या HHA के परिसर के को अंदर करना है। यानी कि मरीज़ जो अस्पताल में आया उसे अपने को बताना है यहाँ के नियमों को और उसे सुरक्षा रखनी है, जो चीज़ें वो नहीं यहाँ करना चाहिए उसके लिए उसको मना करना है। उनमें कुछ है, पहला, धूम्रपान से स्वास्थ्य और आगजनिक दोनों के लिए खतरा माना जाता है। अगर मरीज़ धूम्रपान कर रहा है तो उसको मना करना है, आपको धूम्रपान नहीं करना है, इससे आपके कई बीमारियाँ पैदा हो जाती है या कई बीमारियाँ हो जाती है। यह सुनिश्चित करें कि अस्पताल में धूम्रपान की अनुमति नहीं हो। मरीज़ को अस्पताल में धूम्रपान करना नहीं चाहिए, इसकी अनुमति नहीं दे एक होम हेल्थ सहायक के द्वारा। मरीज़ के कमरे में धूम्रपान वर्जित लागू हो।
दूसरा है, बाहर जाने से पहले नर्स को सूचित करें। अगर मरीज घूमना चाहता है और एक होम हेल्थ सहायक के द्वारा वो घुमाने ले के जाना चाहता है तो उससे पहले आपको एक नर्स को इन्फॉर्म करनी है। तीसरा है, नर्स को अवश्य बताएँ अगर मरीज नकली दांत, सुनने की मशीन, कॉन्टैक्ट लेंस या अन्य कृत्रिम उपकरण का इस्तेमाल करते हैं तो सुनिश्चित करें कि जब तक उपयोग में नहीं हो तो उन्हें सही रखा जाए, अन्यथा वो गलती से टूट सकता है। नर्स को आपको बताना है कि इसके नकली दांत लगे हुए हैं या सुनने की मशीन लगे हुए हैं, इन सभी जो कृत्रिम उपकरण हैं वो मरीज इस्तेमाल कर रहा है उनको एक सुनिश्चित जगह पर रखना है। चौथा है, किसी भी तरह की घटना जैसे कि जमीन में फैली सामग्री, टूटा हुआ कांच, इसका रिपोर्ट संबंधित कर्मचारियों से करें। अगर फर्श पे कोई गंदगी हो या टूटा हुआ कांच हो तो इसके जो भी अधिकारी होते हैं क्लीननेस कराने वाले, उनको अपने को इन्फॉर्म देनी होती है। पांचवा है, अस्पताल परिसर में शराब या नशीले पदार्थ की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। अस्पताल में किसी प्रकार का नशीले पदार्थ या शराब नहीं पीना चाहिए। छठा है, ऑक्सीजन प्राप्त करें रहे रोगियों की विशेष देखभाल होनी चाहिए। होम हेल्थ सहायक के द्वारा जिस मरीज के ऑक्सीजन लगा हुआ है उसे मैं विशेष रूप से देखभाल करनी चाहिए। अभ्यास प्रश्न तीन, अस्पताल परिसर में क्या अलाउ नहीं होनी चाहिए? बताइए आप। धूम्रपान, खाना, दोनों इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, धूम्रपान। अस्पताल में धूम्रपान अलाउ नहीं करना चाहिए। Thank you very much.